नमस्कार दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि टिटहरी पक्षी अपने पैरों को ऊपर करके क्यों सोता है। जैसा कि आप सभी को मालूम है, मैंने टिटहरी पक्षी के बारे में आपको पहले भी जानकारी दी है और दोबारा से जानकारी लेकर के आया हूँ। साथ ही बताऊंगा कि शुभ और अशुभ का क्या चक्कर है टिटहरी पक्षी के संबंध में। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। टिटहरी पक्षी रात को अपने पैरों को बादल की ओर करके क्यों सोता है, यानी अपने पैरों को ऊपर उठाकर क्यों सोता है, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। टिटहरी पक्षी एक विचित्र पक्षी है। इस पक्षी का ऐसा सोचना होता है कि अगर वह पैरों को ऊपर करके सोएगा, यदि बादल गिरेगा या बादल फटके उसके ऊपर गिरेंगे तो यह पक्षी जो है उन्हें रोक लेगा। जैसे ही इसके ऊपर कुछ पानी की बूंदें पड़ती हैं तो यह पक्षी जो है उड़कर भाग जाता है। साथ ही दोस्तों, इस पक्षी की जो विचित्र बातें हैं लोगों को थोड़ा जो है हैरान कर देती हैं, क्योंकि यह पक्षी विचित्र है इसलिए लोगों को हैरान कर देती है। साथ ही दोस्तों, लोग शुभ और अशुभ के बारे में क्यों सोचते हैं? जैसा कि दोस्तों, यह पक्षी बहुत ही शांत स्वभाव का होता है। वैसे तो किसी से कुछ नहीं बोलता पहले से। जब इसके ऊपर कोई आपत्ति आती है, जब इसके घोंसले को या इसके अंडे को नुकसान पहुंचाया जाता है, तभी यह पक्षी चिल्लाता है। और जब इसके घोंसले के आसपास, जहां पर जिस धरती में इसका घोंसला होता है, जब वहां से कोई जानवर या इंसान गुजरता है तो यह पक्षी चिल्लाता है, जिससे मनुष्य सोचता है कि कोई मुसीबत आने वाली है। लोग इस प्रकार की धारणा बना लेते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि लोग इस प्रकार की धारणा खुद बना लेते हैं और वह धारणा कैसे बनाते हैं यह भी मैं आपको बता देता हूँ। क्या होता है कि जहाँ पर इनका घोंसला होता है, जब वहाँ से कोई जानवर या इंसान गुजरता है, जब ये चिल्लाते हैं पक्षी, तो लोगों को इसका अंदेशा हो जाता है कि कोई ना कोई है जो इस एरिया के आसपास है, जिसके कारण वह चोर भी हो सकता है, वह अच्छा इंसान भी हो सकता है, वह कोई हिंसक जानवर भी हो सकता है। इस मारे लोग जो है शुभ और अशुभ का संकेत तय करते हैं इन पक्षियों की सहायता से। तो दोस्तों, आप समझ गए होंगे कि किस प्रकार से लोग इन पक्षियों का उपयोग करके, यानी इनकी सहायता से शुभ और अशुभ का संकेत प्राप्त करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।